हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके चैनल Masale Ka Swad में। आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट चौलाई की साग। तो उसके लिए हमने 500 ग्राम चौलाई का साग लिया था। उसे अच्छे से उसके डंडे तोड़ करके उसके पत्तियां सिर्फ रख लिया है। उसे अच्छी तरह से दो तीन बार पानी में धो करके सुखा करके उसे बारीक बारीक काट लेंगे। ये देखिए हमने बारीक काट लिया है। यहाँ पर एक छोटी साइज़ की प्याज को काट लिया है, दो हरी मिर्च और दो तीन कलियाँ लहसुन की, एक छोटी साइज़ की बारीक कटी हुई टमाटर। यहाँ हमने कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है। उसमें डालेंगे सरसों का तेल। आप चाहें तो यहाँ घी भी डाल सकते हैं, सरसों का तेल लेकिन ज़्यादा tasty लगता है। उसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा, एक चौथाई छोटी चम्मच मेथी दाना, एक सूखी लाल मिर्च, डालेंगे इसमें कटी हुई हरी मिर्च और इसे थोड़ा देर तक हम पकने देंगे। इसे थोड़ा देर तक तेल में पकने से ये होगा कि इसका जो तीखापन है सारा तेल में अच्छे से आ जाएगा, मिर्ची का taste सारा तेल में बहुत ही अच्छे से आ जाएगा। अब हम डालेंगे इसमें कटी हुई लहसुन। लहसुन से बहुत ही ज़्यादा अच्छा taste आता है साग में। और इसे डालने के बाद अब हम इसे हल्का सा भून लेंगे ताकि इस पर हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन का कलर आ जाए। तब तक इसे थोड़ा सा इसे भून लेंगे तेल में। इससे लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। लहसुन हमारा भुन गया है। ये सब हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर भुना है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज और इसे भी चलाते हुए हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। इसे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा कोटिंग आना चाहिए गोल्डन ब्राउन का। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए हम इसे अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से भुनने से साग में बहुत ही अच्छा taste आता है। फ्रेंड्स, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च के साथ इसका taste और ज़्यादा बढ़ जाता है साग का। आप सब तो जानते होंगे फ्रेंड्स, चौलाई का साग विटामिन सी से एकदम भरपूर होता है, तो इस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है और taste में तो पूछना ही नहीं है, बहुत ही tasty बनती है ऐसे। तो अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई टमाटर।
और अब डालेंगे इसमें नमक। हमने आधी छोटी चम्मच नमक डाला है। नमक बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि साग हमारा गल करके बहुत थोड़ा सा हो जाएगा, तो उसके हिसाब से ही नमक डालें। अब हम इसे मिक्स कर देंगे और इसे भी पका लेंगे। इसे हम ढक्कन लगाकर थोड़ी देर पकने देंगे। नमक डाला है तो बहुत ही जल्दी टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे। थोड़ी देर के बाद हम ढक्कन हटा करके चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारे टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसे ऐसे दबाते हुए ऐसे चला लेंगे, ऐसे मसलते हुए। तो इस तरह से हमारे टमाटर बहुत ही आसानी से इसमें घुल जाएंगे। अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई साग और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साग में भी बहुत पानी होता है, तो ये ऐसे चलाने मात्र से ही देखिए कैसे सॉफ्ट होने लगे हमारे साग भी। देखिए कितनी क्वांटिटी कम होने लगी है। थोड़ी देर चलाने मात्र से ही देखिए कितनी क्वांटिटी कम हो गई साग की। तो इस तरह से हमें अच्छे से इसे मिला लेना है। और अब हम इसे ढक्कन लगा करके थोड़ी देर पकने देंगे। उसके बाद चेक करेंगे कि साग ने कितना पानी छोड़ रखा है, उसके हिसाब से हम साग में पानी डालेंगे। और नमक तो हमने पहले ही डाल दिया था, तो नमक अब डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ी देर के बाद हम ढक्कन हटा करके चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए साग हमारा थोड़ा सॉफ्ट ज़रूर हो गया है, पर इसमें इतनी पानी नहीं है जिसमें साग पक सके। तो हम पानी डाल देंगे। यहाँ हमने आधा कप पानी डाला है और इसे पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे ढक्कन लगा करके आराम से धीरे-धीरे पानी सूखने तक इसे पकने देंगे। थोड़े समय बाद चलिए अब हम इन्हें चेक कर लेते हैं। तो इन्हें लो फ्लेम पर हमने पकने दिया था। थोड़ा समय के बाद चेक किया तो ये देखिए पानी इसके सूख गए हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। पानी जलाना भी नहीं है बिल्कुल, इस तरह से सॉफ्ट होने तक ही सिर्फ पकाना है। आप बीच-बीच में इसे चेक कर सकते हैं कि पानी कितना सूख गया है, पानी कितना सूख गया है, तो उसके हिसाब से आप बना सकते हैं इसे। ये देखिए साग हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो हम इसे ऐसे मसल देंगे कढ़ाई में। इस तरह से गरम-गरम साग को हम इस तरह से मसल देंगे ताकि हमारा सा-, साग एकदम सॉफ्ट हो जाएगा और इसमें प्याज, लहसुन, मिर्चा की खुशबू बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। ये देखिए इस तरह से हमें कर देना है। इससे साग बहुत ही अच्छा हो जाता है, बहुत सॉफ्ट हो जाता है।
अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। साग हमारा बन के तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट साग बनी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो इसे लाइक करें, शेयर करें और जो हमारे चैनल पर नए हैं वो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बगल में बेल आइकन है, उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और अपना अनुभव हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।